साथियों, भारत की कृषी, भारत का किसान अब और पिछडे पन में नहीं रह सकता। दुनिया के बड़े बड़े देशों के किसानों को जो आधुनिक सुविधा उपलबता हैं, वो सुविधा भारत के भी किसानों को मिले, इसमें अब और देर नहीं की जा सकती, समय हमारा इंतजार नहीं कर सकता। तेजी से बदलते हुए वैश्विक परिद्रश में भारत का किसान, सुविधाओं के अभाव में, आधुनिक तौर तरीकों के अभाव में असहाय होता जाए, इस्थिती स्विकार नहीं की जा सकती। पहले ही बहुत देर हो चुकी है, जो काम 25-30 साल पहले हो जाने चाहिए थे, वो आज करने की नौबत आई है। पिछले छे साल में हमारी सरकार ने किसानों की एक-एक जरूरत को ध्यान में रखते हुए अनेक महत्वकुन कदम उठाए हैं। इसी कड़ी में देश के किसानों की उन मांगों को भी पुरा किया गया हैं, जिन पर बरसों से सिरफ और सिरफ मन्थन चल रहा था। बिते कई दिनों से देश में किसानों के लिए जो नए कानून बने, आजकल उसकी चर्चा बहुत है। एक क्रिशी सुधार ये कानून रातो रात नहीं आये हैं। पिछले 20-22 साल से इस देश की हर सरकार ने, राज्यों की सरकार ने इस पर व्यापक चर्चा किये हैं। कम अधिक सभी संगट्रवन ने इन पर मिमर्श किया है। देश के किसानों के संगटन, क्रुशी एक्सपर्ट्स, क्रिशी अर्थसास्त्री, क्रिशी वैज्ञानिक, हमारे यहां के प्रोग्रेसिव किसान भी लगातार क्रिशी क्षेत्र में सुधार की मांग करते आये हैं। सच्पुच मैं तो देश के किसानों को उन लोगों से जबाब मांगना चाहिए, जो पहले अपने गोशना पत्र में इन सुधारों को की सुधार करने की बात लिखते थे, वकालत करते थे, और बड़ी-बड़ी बाते करके किसानों के वोट बटोरते रहे, लेकिन अपने गोशना पत्र में लिखे गए बातों को भी पूरा नहीं किया। सिरफ इन मांगों को टालते रहे, क्योंकि किसानों की प्रात्विक्ता नहीं था, और देश का किसान इंतजार ही करता रहा। अगर आज देश के सभी राजरितिक दलों के पुराने गोशना पत्र देखे जाएं, तो उनके पुराने बयान सुने जाएं, पहले जो देश की क्रशी ववस्ता संभाल रहे थे, ऐसे महनुभावों की चिठियां देखी जाएं, तो आज जो क्रशी सुदार हुए हैं, वो उनसे अलग नहीं है, वो जिन चीजों का बादा करते थे, वही बाते इन क्रशी सुदारों में की गई हैं, मुझे लगता है, उनको पीड़ा इस बात से नहीं है, कि क्रशी कानूनों में सुदार क्यों हुआ, उनको तकलिफ इस बात में है, कि जो काम हम कहते थे लेकिन कर नहीं पाते थे, वो मुधी ने कैसे किया, मुधी ने क्यों किया, मुधी को इसका क्रेडिक कैसे मिल जाएं, मैं सभी राजनितिक दलों को हाद जोड़ के कहना चाहता हूँ, आप सारा क्रेडिट अपने पास रख लीजिए, आपके सारे पुराने गोशना पत्रों को ही मैं क्रेडिट देता हूँ, मुझे क्रेडिट नहीं चाहिए, मुझे किसान के जीवन में आसानी चाहिए, समुरुद्धी चाहिए, किसानी में आधुनिक्ता चाहिए, आप कृपा करके देश के किसानों को बरगलाना छोड़ दीजिए, उन्हें ब्रमीत करना छोड़ दीजिए, साथ क्यों, ये कानून लागू हुए, छे साथ महने से जादा समय हो चुका है, लेकिन अब अचानक, ब्रम और जूट का जाल बिछा कर, अपनी राजरितिक जमीन जोतने के खेल खेले जा रहे हैं, किसानों के कंधे पर बंदुग रखकर बार किये जा रहे हैं, आपने देखा होगा, सरकार बार बार पूछ रही है, मिटिंग में भी पूछ रही हैं, पब्लिकली पूछ रही हैं, हमारे क्रिशी मंत्री टीवी इंटर्यू में कह रहे हैं, मैं खुद बोल रहा हूँ, कि मैं आपको कानून में किस क्लोज में क्या दिक्कत हैं, बताईए, जो भी दिक्कत है, वो आप बताईए, तो इन राजनीतिक दलों के पास कोई ठोस जवाब नहीं होता, और यही इन दलों की सच्चाई है,